Uddhav Thackeray से मुकाबला करेंगे raj thackeray, शिवसेना में हंगामा होना तय। दिल्ली में दिल मिलने से महाराष्ट्र में कैसे होगा खेल? raj thackeray क्यों बन गए हैं सबसे अहम? बीजेपी को क्या होगा raj thackeray से फायदा? आइए आपको ये पूरा जो गणित है, पूरी इक्वेशन है, ये समझाते हैं। दरअसल आईएनडीआई गठबंधन की रैली में कि उसके बाद से ही raj thackeray के महायुति में शामिल होने की अटकलें जोर पकड़ने लगी थीं। सियासी गलियारों में चर्चा है कि uddhav thackeray को बड़ी चोट करने के लिए ये दांव खेला गया है और अगर raj thackeray की पार्टी एमएनएस एनडीए का हिस्सा बनती है तो प्रतिष्ठित साउथ मुंबई सीट भी एनडीए की झोली में आ सकती है। और इस वक्त तो 400 पार करने के लिए एक एक सीट बीजेपी के लिए अहम है। कयास लगाए जा रहे हैं कि raj thackeray और शिवडी से विधायक बाल नंदगांवकर चुनाव लड़ सकते हैं। ये दूसरी बार है जब raj thackeray के बीजेपी में शामिल होने की अटकलें लगाई जाती रही हैं। इससे पहले भी अटकलें लगी हैं, पहले भी raj thackeray के महायुति का हिस्सा बनने की चर्चाएं हुई थी, लेकिन बात किसी तरीके से आगे नहीं बढ़ पाई, बात नहीं बन पाई। दरअसल जिस तरीके से आईएनडीआई गठबंधन की मुंबई में शिवाजी पार्क में रैली हुई, उसके बाद बीजेपी को अपनी स्ट्रेटजी में बदलाव करने की जरूरत महसूस हुई और इस स्ट्रेटजी के तहत एमएनएस चीफ raj thackeray को मुंबई साउथ से चुनाव लड़ाने की बात अब सामने आ रही है। South Mumbai seat Lok Sabha seat में पड़ने वाली शिवडी विधानसभा सीट से बाल नंदगांवकर साल 2009 में विधायक चुने गए थे। बाल नंदगांवकर साल 2009 और 2014 में साउथ मुंबई लोकसभा सीट से चुनाव भी लड़े थे। raj thackeray से आपको बताएं कि जो महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री हैं देवेंद्र फडणवीस और मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे की गहरी अच्छी दोस्ती है और ऐसे में raj thackeray का महायुति का हिस्सा बनने से अलायंस पार्टीज को कम से कम कोई आपत्ति नहीं होगी। लेकिन फिर एकनाथ शिंदे वाली जो शिवसेना है उसके साउथ मुंबई सीट से उसे अपना दावा छोड़ना पड़ेगा। मौजूदा समय में अभी साउथ मुंबई सीट से उद्धव गुट के अरविंद सावंत सांसद हैं और अब ये समझाते हैं कि बीजेपी को इससे फायदा क्या होगा। बीजेपी एक तीर से कई निशाने लगाना चाहती है। पहला तो यह है कि महायुति को एक मजबूत स्ट्रांग कैंडिडेट मिल जाएगा। वहीं raj thackeray महाविकास अघाड़ी पर उनके ही अंदाज में हमलावर हो पाएंगे, ये दूसरा अहम पॉइंट रहेगा। raj thackeray के आने से बीजेपी को यह लग रहा है कि जहां उद्धव गुट की शिवसेना मजबूत है, वहां वहां उद्धव गुट को बड़ी टक्कर देकर कमजोर कर देगी। बीजेपी raj thackeray के सरनेम ठाकरे का भी महाराष्ट्र की राजनीति में लाभ उठाना चाहती है। हालांकि आपको बताएं कि 2006 में एमएनएस पार्टी का जब गठन हुआ और 2009 में चुनाव में उतरने के बाद पार्टी का प्रदर्शन पहले तो काफी अच्छा रहा, लेकिन पार्टी इस सफलता को बरकरार नहीं रख पाई, इस सिलसिले को बरकरार नहीं रख पाई। बीजेपी को उम्मीद है कि raj thackeray की भाषण देने की जो शैली है और उनका ठाकरे परिवार से होना पार्टी के लिए फायदेमंद जरूर साबित होगा। और इतना ही नहीं, मुंबई साउथ समेत कई सीटों पर वो uddhav thackeray की अगुवाई वाली शिवसेना यानी कि यूबीटी की स्थिति को कमजोर करने में सक्षम हो पाएंगे, सफल हो पाएंगे। महाविकास अघाड़ी के तमाम दूसरे नेताओं की तुलना में शिवसेना यूबीटी प्रमुख uddhav thackeray लोकप्रिय बने हुए हैं, लगातार उनकी लोकप्रियता बनी हुई है। महाराष्ट्र में स्थानीय स्तर पर हुए कई सर्वे में यह बात भी सामने आ चुकी है महाविकास अघाड़ी की सीट शेयरिंग में भी उद्धव गुट को अधिक सीटें मिलने की संभावना व्यक्त की जा रही है और अब ऐसे में बीजेपी ठाकरे परिवार से मिल रहे चैलेंज का जवाब ठाकरे फेस से ही देना चाहती है। बीजेपी को raj thackeray में काफी संभावनाएं नजर आ रही हैं और क्योंकि अब तो काफी समय भी हो गया है कि उन्होंने अपने चचेरे भाई के प्रति कोई बयानबाजी नहीं की है, लेकिन सवाल यही है और देखना भी यही है कि क्या raj thackeray फिर से अपने पुराने तेवर में वापस लौट पाते हैं या नहीं।